आप सोच रहे मैं क्या कर रही हूँ, ये acidity का इंस्टेंट सॉल्यूशन दे रही हूँ। ये योगा है एक, जिसमें आपको सांस लेना है, टंग को मोड़ करके लेना है, तो इससे आपका अंदर काफी ठंडक पहुंच जाएगा और आपको acidity problem ज्यादा परेशान कर रहा है तो आपको बहुत राहत मिलेगा। ये इंस्टेंट सॉल्यूशन है और आपको रेगुलर रहता है तो आप रोज इसको पाँच से पंद्रह बार रेगुलर कर सकते हैं, ये इससे आपको फायदा मिलेगा। तो आज मैं बताने वाली हूँ acidity के बारे में, आपको तो समझ में आ ही गया होगा। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है जिससे आपको acidity की प्रॉब्लम फ्यूचर में कभी फेस करना ही ना पड़े। जी हाँ, तो मैं आपको उन सारी बातें आपको बताऊंगी जो आप अक्सर गलती कर जाते हैं जाने अनजाने में। और आज आप देखेंगे कि हर घर में एक पेशेंट आपको acidity का मिल ही जाएगा या आपके आसपास कोई ना कोई मिल जाएगा जिसको acidity problem है। हम क्या करते हैं, खाने के बीच में पानी पी लेते हैं, तो ये काम बिल्कुल नहीं करना है। जब हम खाना खाते हैं तो हमारा जो जठर अग्नि होता है वो हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में लग जाता है और उस समय हम पानी पी लेते हैं या खाना खाने के तुरंत बाद पानी पी लेते हैं तो हमारा जठर अग्नि शांत हो जाता है और हमारा खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता है। दूसरी गलती क्या करते हैं, अच्छे से चबा चबा के नहीं खाते हैं। उससे क्या होता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जब आप खाना अच्छे से चबा के नहीं खाते तो खाना आपका अटक जाता है, फिर आपको पानी पीने का जरूरत महसूस होता है। तो ऐसा काम नहीं करना है, आप खाना अच्छे से चबा के खाइए, इससे आपको फायदा ही मिलेगा। क्या फायदा मिलेगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप खाना अच्छे से चबा चबा के खाते हैं तो हमारा जो मुंह का लार है, जो क्षारीय होता है, वो हमारे पेट में जाएगा और पेट की जो अम्लता रहती है उसको बैलेंस करती है और खाना अच्छे से डाइजेस्ट भी होता है। और खाना डाइजेस्ट करने में हमारे एनर्जी भी कम लगती है और अच्छे से खाना डाइजेस्ट हो जाता है। इसीलिए खाना को अच्छे से चबा चबा के खाइए। जब खाना खाते हैं ना, उसे हमारा ध्यान खाने में ही रहना चाहिए कि हाँ हम क्या खा रहे हैं, वरना कई लोग होते हैं जो खाते खाते टीवी देखते हैं और उन्हें पता ही नहीं चलते वो क्या खा लिया और कितना खा लिया। तो ये भी मैटर नहीं करता कि आप क्या खाते हैं और कितना खाते हैं, मैटर ये करता है कि आप जो खाते हैं वो अच्छे से डाइजेस्ट होता है कि नहीं, ये सबसे ज्यादा मैटर करता है। तो जो भी हम खाएं वो अच्छे से डाइजेस्ट होना चाहिए ताकि आपको acidity problem हो ही ना। और मैं आपको और भी उपाय बता देती हूँ, इंस्टेंट उपाय। जैसे किसी को अभी बहुत ज्यादा acidity problem है तो आप कच्चा दूध, ठंडा दूध आप ले लीजिए, इससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। या फिर पुदीने की चटनी ले लीजिए, जीरे के साथ आप बनाइए, पुदीना जीरा मिला करके आप उसकी चटनी बनाइए, वो भी बहुत फायदा करता है। या फिर आप जीरे को पानी में उबाल लीजिए और फिर उसको ठंडा कर लीजिए और एक से डेढ़ लीटर पानी आप रोज लीजिए अगर आपको रेगुलर प्रॉब्लम है। लेकिन कोई भी घरेलू उपाय आप इसको लंबे समय तक मत लीजिए, वरना एक समय के बाद क्या होगा कि आप जब इस उपाय को करेंगे तो फिर आपको इसका फायदा नहीं मिलेगा। इसलिए आपको गलती ही नहीं करना है कि आपको acidity problem फेस करना पड़े। तो सुबह उठ करके आप जल्दी नाश्ता कर लीजिए। बहुत लोग होते हैं जो सुबह उठते हैं और चार पांच घंटे के बाद नाश्ता करते हैं, बहुत लेट से नाश्ता करते हैं। जिनको acidity problem होती है उनको लेट से नाश्ता नहीं करना है, उसको जल्दी नाश्ता करना है।
और कुछ लोगों को समस्या हो जाती है कि जब वो टॉयलेट जाते हैं उनका पेट खाली हो जाता है तो उसके बाद उनको पेट में दर्द रहता है, जलन होता है, तो वैसे लोगों को सुबह सुबह केला खाना चाहिए तो उनको एक बेस मिल जाता है, तो उससे उसको पेट में दर्द या जलन नहीं करता है। और सुबह जल्दी नाश्ता कर लिया कीजिए, ज्यादा देर तक आप खाली पेट मत रहा कीजिए। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको ऐसा क्या करना है कि आपकी acidity problem हमेशा के लिए सॉल्व हो जाए। हमें बासी खाना बिल्कुल नहीं खाना है। खाने का एक आयुर्वेद में कहा गया है कि हमें खाना पांच घंटे के अंदर खा लेना चाहिए मैक्सिमम, वरना 40 मिनट के अंदर ही हमको खाना खा लीजिए। जैसे खाना पका 12 बजे तो 12:40 तक आप खाना खा लीजिए, गर्मा गर्म खाना खा लीजिए, एकदम फ्रेश खाना खा लीजिए। बासी खाना बिल्कुल नहीं खाना, फ्रिज का खाना नहीं खाना है। कई लोग क्या करते हैं, खाना बना करके फ्रिज में डाल देते हैं और फिर अगले दिन भी वही सब्जी निकाल करके गर्म करके खाते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं खाना है। अगर आप चाहते हैं कि acidity problem आपका हमेशा के लिए सॉल्व हो जाए तो फ्रिज का खाना तो आपको खाना ही नहीं है। आपको ताजा ताजा खाना है, खाना बनाइए और खाने के लिए बैठ जाइए। हाँ, बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनको टिफिन लेके ऑफिस जाना पड़ता है, तो वो भी आप मैक्सिमम पांच घंटे तक तो आपका चल जाएगा, आप टिफिन कर सकते हैं। आपको तली हुई चीजें नहीं खानी है। जिनको acidity problem होती है उनको तली चीजें नहीं खानी है। अगर आप तली चीजें खाते हैं तो आप देखेंगे कि आपको acidity problem होने लगती है या फिर होती है तो आपकी बहुत ज्यादा हो जाती है, इतना ज्यादा हो जाती है कि आप छटपटा जाते हैं। और आपको एक चीज गलती क्या नहीं करनी है, आप खाने के तुरंत बाद आप आराम मत कीजिए। मतलब आप रात को खाना खाते हैं और सोने के लिए बेड पे चले जाते हैं, या बेड पे जाकर के आप मोबाइल चेक करते हैं, जो आजकल सबकी आदत हो गई है। मेरी भी आदत है थोड़ी, जब मैं जाती हूँ बेड पे तो थोड़ा सा मोबाइल में भी चेक करती हूँ। तो खाने के तुरंत बाद बेड पे नहीं जाना है, आपको थोड़ा सा टहलना है, लेकिन खाने के तुरंत बाद नहीं टहलना है। इस चीज का आप ध्यान दीजिएगा। जब भी हम किसी भी टाइम खाते हैं, चाहे नाश्ता हो, लंच हो, डिनर हो, चाहे कुछ भी हो, खाने के बाद हमको थोड़ा सा गुड़ खाने का आदत बना लेना चाहिए। इससे आपको फ्यूचर में acidity problem होगा ही नहीं। इन उपायों को अगर आप करेंगे, खाने के तुरंत बाद आप थोड़ा सा गुड़ जरूर शामिल कर लीजिए। जब खाने के साथ बैठेंगे थोड़ा सा गुड़ लेके बैठे, थोड़ा सा, ज्यादा गुड़ नहीं लेना है, थोड़ा सा गुड़ खाइए। और आप खाने के बाद आप 10 से 15 मिनट, एटलीस्ट 10 मिनट आप वज्रासन कीजिए। एक यही एक आसन है जो आप खाने के तुरंत बाद आप कर सकते हैं, वज्रासन। तो वज्रासन जो हेल्दी लोग होते हैं और हेल्दी जो मोटे लोग होते हैं ना, उनमें भी acidity की प्रॉब्लम बहुत देखी गई है। तो मोटे लोग को वज्रासन करने में दिक्कत महसूस होता है, तो उसके लिए भी मैं अलग से एपिसोड बना दूंगी कि कैसे आप वज्रासन करें ताकि आपको परेशानी ना उठाना पड़े। तो आप वज्रासन 10 से 15 मिनट करेंगे ना, तो उससे आपका 25 परसेंट कम समय लगता है खाना को डाइजेस्ट होने में। तो आप खाने के तुरंत बाद आप एटलीस्ट 10 से 15 मिनट वज्रासन कीजिए। उसके बाद जब रात का खाना खाते हैं उसके बाद थोड़ा सा टहल लीजिए, क्योंकि दिन में हम खाने खा, खाना खाते हैं तो उसके बाद हम कुछ ना कुछ काम जरूर कर लेते हैं, पर रात का खाने के बाद क्या करते हैं हम, या तो एक जगह बैठ जाते हैं या तो बेड पे लेट जाते हैं। इसलिए मैं कहती हूँ कि रात का खाना खाने के बाद आप 10 से 15 मिनट वज्रासन कर लीजिए और फिर उसके बाद थोड़ा सा टहल लीजिए। तो इस तरह से अगर आप अपने दिनचर्या को करेंगे तो आपका जो acidity problem है वो सॉल्व होने लगेगी समय के साथ। आप ये करके देखिए। और खाने में आप हरी सब्जियां, पानी वाली सब्जियां, ज्यादातर हरी सब्जियों का सेवन ज्यादा करें। जैसे पानी वाली सब्जी होती है ना, तोरई होती है, साग होती है, लौकी होती है, कद्दू होता है, तो ये सब सब्जी आप ज्यादा सेवन करें, इससे भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और खाने में फाइबर जरूर यूज कीजिए। कम फाइबर वाला खाना खाने से भी acidity का प्रॉब्लम होता है, कम पानी पीने से भी acidity का प्रॉब्लम होता है। तो आपको कम पानी नहीं पीना है, आपको सफिशिएंट पानी पीना है। एटलीस्ट 3 से 4 लीटर रोज पानी तो पीना ही पीना है। कम पानी बिल्कुल नहीं पीना, उसकी वजह से भी acidity problem होती है। बहुत लोग क्या होते हैं ना, सुबह उठ जाते हैं, पीते नहीं पानी। लेकिन हाँ, इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको acidity problem है तो आप सुबह नॉर्मल पानी पिए, क्योंकि सुबह उठ करके मैं बोलती हूँ कि आप सुबह उठ करके 2 गिलास एटलीस्ट पानी पीजिए, लेकिन आप नॉर्मल पानी पीजिए, गर्म पानी आप नहीं पियेंगे। तो आप नॉर्मल पानी पीजिए और फाइबर का खाना खाइए। तो आपको सुबह नाश्ते में आपको अंकुरित आहार और फल लेना है, इसमें फाइबर बहुत होता है, ग्रीन वेजिटेबल्स लेने हैं। अगर आप अपने खाने में फाइबर शामिल करेंगे तो आपका acidity problem ठीक होने लगेगा। कम फाइबर खाना खाने से भी acidity problem. आपको शराब का भी सेवन नहीं करना है, जो शराब पीते हैं उनको भी acidity का प्रॉब्लम बहुत देखा गया उनको। और ज्यादा मिर्च मसाले का भी खाना नहीं खाना है, जीरा, धनिया, हल्दी ये सफिशियंट है हमारे लिए। लेकिन बहुत लोग हैं जो ज्यादा तीखा उनको खाने में नहीं मिलता है तो उनको खाना अच्छा लगता ही नहीं। आप तीखा खाइए, मैं मना नहीं कर रही, लेकिन कम तीखा खाइए, ज्यादा तीखा मत खाइए। और लाल मिर्च पाउडर का ज्यादा सेवन आप बिल्कुल मत कीजिए। कई लोग होते हैं जिनको acidity problem होती है ना, तो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं। मैंने बहुत लोगों को देखा है, अपने रिलेटिव को भी देखा है कि वो जब उनको acidity problem होती है तो कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं। नहीं, कोल्ड ड्रिंक नहीं पीना है। कोल्ड ड्रिंक पीने से भी acidity की प्रॉब्लम हो जाती है, हमें मालूम नहीं चलता है। हमें क्या करना है, सुबह खाली पेट 4 चम्मच एलोवेरा जूस लेना है। जिनको acidity problem होती है वो खाली पेट 4 चम्मच रोज एलोवेरा जूस लीजिए, रोज ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप रेगुलर अपने दिनचर्या में शामिल कर। आप सलाद खा सकते हैं, अनार का सेवन कर सकते हैं। बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि जब वो कपालभाति करते हैं तो उनको acidity की प्रॉब्लम होती है, तो वैसे लोग आराम आराम से कपालभाति कीजिए। और जो सिर्फ कपालभाति करके छोड़ देते हैं लास्ट में, जैसे कि प्राणायाम किया लास्ट में कपालभाति करते हैं या कपालभाति करके तुरंत छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना है। आप कपालभाति कीजिए लेकिन आराम आराम से कीजिए। जिनको acidity problem होती है उनको कपालभाति आराम आराम से करना चाहिए और उसके तुरंत बाद आपको अनुलोम विलोम जरूर करना है।
आप सिर्फ कपालभाति करेंगे तो आपका यह प्रॉब्लम शायद में भी बढ़ जाएगा। जिसको होता है वो जानते हैं, उनको अनुभव होता है कि हाँ कपालभाति करने से उनका acidity problem उनका बढ़ जाता है। तो आप उसके तुरंत बाद आप एटलीस्ट पंद्रह मिनट आप अनुलोम विलोम कीजिए, तो कपालभाति करने से जो आपको acidity की प्रॉब्लम आपको फील होती है वो नहीं होगी। आप करके देखिए, आपको रिजल्ट आपको समझ में आ जाएगा। एक चीज तो मैं बहुत ज्यादा नोटिस करती हूँ कि बहुत ज्यादा वो टेंशन में, स्ट्रेस में तो चाय कॉफी लेते हैं, उस समय वो ज्यादा लेते हैं कि हाँ मेरे को बहुत टेंशन हो गया, चलो कॉफी पी लेते हैं। नहीं, जिनको acidity problem होती है उनको तो चाय कॉफी बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। और खासतौर पे अगर आप चाय कॉफी के आदी है, आप नहीं छोड़ पा रहे हैं, तो आप किसी भी टाइम पे लीजिए, लेकिन सुबह खाली पेट आपको बिल्कुल चाय कॉफी का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। और स्ट्रेस ज्यादा होने के वजह से भी acidity problem होती है, ये देखा गया है, डॉक्टर खुद बोलते हैं कि स्ट्रेस ज्यादा होने की वजह से भी acidity problem होती है। और ऐसे में चाय कॉफी पी लेते हैं तो और ज्यादा आपको प्रॉब्लम होती है, लेकिन ये बात शायद आप नहीं जानते हैं, इसीलिए अनजाने में आप स्ट्रेस में चाय कॉफी पी लेते हैं। तो आप किसी भी टाइम पे चाय कॉफी पीजिए, लेकिन सुबह खाली पेट बिल्कुल मत लीजिए। हमें खाना टाइमली खाना चाहिए, हम अनटाइमली खाना खाते हैं तो ऐसा नहीं टाइमली खाना खाएंगे तो हमारे दिमाग को एक सिग्नल जाता है कि वो एक पाचक रस निकालता है, तो टाइमली खाना खाना चाहिए। अगर सुबह नाश्ता नौ बजे करना है तो नौ साढ़े नौ बजे के आसपास कर लीजिए और नाश्ते में आप पपीता शामिल कीजिए, ये हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो आज मैं ये सारा जो बता दी हूँ, अगर कुछ रह भी जाएगा तो मैं अगला एक एपिसोड बना दूंगी, वीडियो बना दूंगी जिसमें बची हुई चीजें आपको बता दूंगी। ऐसे भी काफी टाइम हो गया है, मतलब दस ग्यारह मिनट का वीडियो बन गया है, तो मैं ऐसे नॉलेजफुल वीडियो अक्सर लाती रहती हूँ। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, comment कीजिए। नमस्कार।